हेलो फ्रेंड्स, जिस दिन भी आपका रोटी सब्जी बनाने का मन ना करे और कुछ डिफरेंट सा खाने का मन करे, वो भी घर के ही सामान से, तो हमें क्या लेने हैं, दो कच्चे आलू। आज मैं दो कच्चे आलू से ही आपको एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी शेयर करूंगी जो खाने में कुरकुरी चटपटी है, साथ में बनाने में इजी भी है। तो यहाँ पर मैंने दो कच्चे आलू ले लिए हैं। इनको मैंने पहले ही धोकर पील कर लिया था, छील लिया था, उसके बाद मैंने इनको पीसेस में कट कर दिया है। तो पीसेस ज़्यादा बड़े नहीं कट करने हैं, छोटे ही कट करने हैं। साथ में एक प्याज भी मैंने रफली चॉप कर लिया है, मतलब ऐसे ही काट लिया है। और आलू प्याज तो ऐसी चीज़ है सभी के घर में मिल ही जाती है। तो चलिए इन्हें रखेंगे एक साइड में। अब यहाँ पर एक छोटा वाला चटनी का जार ले लिया है मैंने। इसमें एक चौथाई चम्मच मैंने जीरा डाला है, दो हरी मिर्च डाली है। बच्चों के लिए बना रहे तो आप तीखा कम डालिए, एक मिर्च डालिए। साथ में डाला है मैंने एक टुकड़ा यहाँ पर अदरक का, अदरक से बहुत अच्छा टेंट आएगा। अब ये जो हमने आलू प्याज कट कर कर रखे थे ये भी ऐड कर देंगे। और अगर आप लहसुन खाते हैं तो आप दो से तीन कलियां यहाँ पर लहसुन की भी ऐड कर सकते हैं। और साथ में थोड़े से पत्ते मैं हरे धनिया के ऐड कर रही हूँ, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो बिना पानी डाले हमने ये जो मिक्सचर है ये पीस कर रेडी कर लिया है। पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया था। आलू में जितना मॉइस्चर होता है उससे ये बहुत अच्छे से पिस गया है, बिल्कुल भी गांठ या गुठली नहीं है। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कलौंजी, यानी एक चुटकी कलौंजी डालेंगे, एक चुटकी ही हम यहाँ पर कच्चा जीरा ऐड कर रहे हैं, क्योंकि हमने जीरा पहले भी ऐड कर कर पीसा था। थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डालेंगे, साथ में डाल रहे हैं हम थोड़ा सा ही चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच डाल रहे हैं हम यहाँ पर कुटी हुई मिर्च, और बिल्कुल एक पिंच हम यहाँ कलर के लिए हल्दी पाउडर डाल रहे हैं। हल्दी पाउडर ज़्यादा नहीं डालना है। और अगर आपके पास कसूरी मेथी हो तो आप आधा चम्मच इसमें भरकर कसूरी मेथी का ज़रूर डालें, फिर देखना नाश्ते का कितना मज़ेदार फ्लेवर आएगा। साथ में एक चम्मच मैंने यहाँ पर वाइट तिल डाले हैं, आप चाहे तो यहाँ पर काले तिल भी डाल सकते हैं। एक चुटकी सौंफ डाली है, कच्ची सौंफ डाली है जो मसाले वाली होती है। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है। और अब इन सारे मसालों को हम आलू प्याज के इस बैटर में मिक्स कर देंगे। जो इन मसालों का फ्लेवर है वो इस बैटर में आ जाए। और अच्छे से ये देखिए हमने ये सारी चीज़ें बहुत बढ़िया से मिक्स कर दी है। आप मेरी ये रेसिपी कौन सी सिटी या कौन से देश से देख रहे हैं ज़रूर से कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। और जब सारे मसाले मिक्स हो जाए उसके बाद हमने एक कप भरकर यहाँ पर गेहूं का आटा ऐड कर दिया है। गेहूं का आटा ये वही है जिससे रोटी या चपाती बनाते हैं। अब आटे को हम इसमें धीरे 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 अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। शुरू में तो ये हमें काफ़ी सॉफ्ट लगेगा, पर धीरे धीरे जब हम इसे मिक्स करेंगे तो ये जो आटा है ये अपने आप ही हार्ड होता चला जाएगा। और ये देखिए बिल्कुल बहुत अच्छे से ये मिक्स हो गया है। आप इस नाश्ते को दस से पंद्रह दिन आसानी से स्टोर कर कर भी रख सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है और आप इसे लंबे सफ़र पर भी ले जा सकते हैं। अब इस आटे को हम सिर्फ पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ के कुछ और काम कर लेते हैं और उसके बाद हम इसे चेक कर रहे हैं। तो ये देखिए आटा हमारा बहुत अच्छे से सेट हो गया है।
फिर भी इसे हम एक से दो बार अच्छे से यहाँ पर दोबारा से मिक्स कर कर इस तरीके से उठा लेंगे और उसके बाद चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने एक पैन चढ़ा दिया, आप कढ़ाई वगैरह भी ले सकते हैं। हल्का सा तेल डालेंगे, तेल में कुछ भी ऐड नहीं करना है, सिर्फ आपको ये जो आटा है ये इसके अंदर इस तरीके से सेटल कर देना है और इसको हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर अलट पलट कर अच्छे से पका लेना है, क्योंकि जो हमारा ये आटा है, आटा अभी कच्चा है। अगर हमें इसकी जो स्टोरेज लाइफ है वो लंबी करनी है, यानी इस रेसिपी को ज़्यादा दिनों तक अगर हमें स्टोर करके रखना है, तो हमें इस आटे को बहुत अच्छे से यहाँ पर पकाना पड़ेगा। पर इस बात की आप चिंता मत कीजिए कि आपको यहाँ पर मिनटों या घंटों मेहनत करनी पड़ेगी। एक मिनट के अंदर ही ये जो आटा है हमारा बहुत अच्छे से सेटल हो जाएगा, बहुत अच्छे से पक जाएगा। और जैसे कि आप देख रहे हैं, जैसे जैसे मैं इसे पलटती जा रही हूँ, इसका जो कलर है साथ के साथ वो भी चेंज होता जा रहा है। और ये देखिए आटा भी अब हमारा हार्ड हो गया है। जितना हमारा आटा सॉफ्ट था उतना अब ये नहीं रहा, उससे थोड़ा हार्ड हो गया है। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं सेम उसी बर्तन में। तो यहाँ पर मैंने इसको निकाल लिया है। अभी ये आटा जो है हमारा काफ़ी गर्म है और थोड़ा बिखरा बिखरा है, तो हल्का सा उंगलियों पे मैंने यहाँ पर तेल लगा लिया। उसके बाद इस आटे को मैंने यहाँ पर अच्छे से मथ कर सेट कर दिया है। अब इस लोई में से हम यहाँ पर दो भाग कर रहे हैं, आप चाहे तो तीन भाग भी कर सकते हैं, जिस हिसाब से भी आपको सुविधा हो। तो यहाँ पर मैंने बोर्ड ले लिया है, आप चकला भी ले सकते हैं या प्लेटफॉर्म पर इस तरीके से इस लोई को रखकर आप बेल लीजिए, ना पतला ना मोटा। उसके बाद कोई भी कटोरी, गिलास या कटर लेके इसमें से इस तरीके से नाश्ते के पीसेस कट कर लीजिए। बहुत इजी है और बचे हुए आटे को हम दोबारा से रीयूज़ कर लेंगे। तो फटाफट से सारे आटे में से मैं इसी तरीके से इस नाश्ते को यहाँ पर बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सारे नाश्ते के पीसेस बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब इसे लेके चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने एक चमचा तेल गरम होने के लिए रख दिया था और जब तेल गरम हो जाए उसके बाद आप इसके चार या पांच नाश्ते इस तरीके से इसमें ऐड कर दीजिए। फ्लेम को हमें यहाँ लो टू मीडियम के बीच में रखना है और अलट पलट कर दोनों साइड से हम इस नाश्ते को यहाँ पर क्रिस्पी होने तक अच्छे से सेक लेंगे। और आप देख सकते हैं कितना मज़े का कलर आया है, नाश्ता हमारा कितना क्रिस्पी और कुरकुरा बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए अब इसे निकाल लेते हैं और ये देखिए मज़ेदार कुरकुरा सा नाश्ता बनकर हमारा तैयार है। आप इनको बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, इस नाश्ते को छोटी-मोटी भूख में बना सकते हैं, शाम की चाय के साथ, या फिर आपको सफ़र करना हो तब भी आप इस नाश्ते को बना के ले जा सकते हैं। तो रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks.